ऑमलेट मैं बनाऊंगी माइक्रोवेव में, जैसे मैंने बोला था ना स्वेटर वेटर पहना के बोलते हैं रसगुल्ला की तरह स्वीट स्वीट खजूर।
Hey guys, welcome back to my channel. Good morning. I hope आप सब लोग ठीक हो, सेफ हो। सबसे पहले जानना ज़रूरी होते हैं आजकल कि आप सब लोग ठीक हो, सेफ हो, क्योंकि मेरे डीआरएस नियरेस्ट सब लोग अच्छे से रहे, ठीक रहे, सेफ रहे, क्योंकि फिर से जो है पैंडेमिक का सिचुएशन और बढ़ गया है। और मैं Lunch बनाना स्टार्ट कर लिया है और Lunch में मैं आज बना रही हूँ दाल चावल और एक सब्जी, मिक्स वेजिटेबल जैसा ही एक सब्जी बना रही हूँ। और साथ में भी बन रहा है कॉफ़ी, क्योंकि यहाँ पे जो है ना बहुत ज़्यादा ठंडा है और ठंडे के मौसम में कॉफ़ी पीना बहुत अच्छा लगता है। ऐसे भी मैं कॉफ़ी का ज़्यादा फ़ैन तो नहीं हूँ, मैं चाय ज़्यादा पीना पसंद करती हूँ, मगर यहाँ पे जो है ना ठंडा है और राज को कॉफ़ी पीना बहुत पसंद है, क्योंकि वो साउथ Indian है और साउथ Indian लोगों को कॉफ़ी बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं भी उनके साथ थोड़ा सा कॉफ़ी पी लेती हूँ, ये सोच के मैं कॉफ़ी बना रही हूँ। और अभी थोड़ा सा मैं कॉफ़ी पीने लगी हूँ, नहीं तो India में मैं जब थी तब तो हमेशा टी पीती थी। तो कॉफ़ी पी रही हूँ दोनों। और अभी मेरा बहन का फ़ोन आया है और मेरे बहन से राज बात कर रहे थे और अभी मैं जैसे ही आई <laughs> तो उन्होंने मेरे हाथ पे थमा दिया। और क्योंकि राज को तो bengali आता नहीं है, फिर भी वो कोशिश करता है bengali बोलने के लिए <laughs> और कैसे कैसे टूटा फूटा bengali बोल ही लेता है मेरी बहन के साथ। और अभी मैं बात करने लगी हूँ, मेरे बहन जो है यहाँ का हाल चाल पूछ रही है, पूछ रही है कैसा है ठंडा वहाँ का, क्योंकि कलकत्ता में भी अभी ठंडा पड़ा है और ऐसे तो यहाँ के जैसा नहीं है, फिर भी अभी ठंडा है कलकत्ता में। और पहले जब हम लोग छोटे थे ना तो कलकत्ता में बहुत ज़्यादा ठंडा होता था, पता नहीं क्या हुआ अभी, मे बी ग्लोबल वार्मिंग के लिए अभी ठंडा बहुत कम हो गया है कलकत्ता में।
दाल बॉईल होने के लिए रख के चली गई और हल्दी देना भूल गई थी, नमक दे दिया था, हल्दी नहीं दिया। तो अभी थोड़ा सा हल्दी मिला लेती हूँ, बाद में हल्दी मिला सकती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है जब तड़का लगाएंगे, मगर पहले से हल्दी देने से ना वो अच्छा रहता है। मतलब क्या बोले, आ, <laughs> तड़का लगाने के टाइम देते हैं ना तो तड़का के साथ ही उसको थोड़ा सा फ्राई करना पड़ता है, नहीं तो कच्चे हल्दी का जो स्मेल है ना वो आता है। तो अभी बॉईल करने के टाइम दे देते हैं ना तो बढ़िया रहता है। चावल बॉयल हो रहा है, चावल के अंदर ना मैं बॉयल होने के लिए दो कैरेट भी दे दिया है। और बना रही हूँ आज मिक्स वेजिटेबल, और उसमें ये जो वेजिटेबल है मैंने नहीं काटा है छोटा छोटा, इतना मत सोच लेना कि मैंने अच्छे से छोटा छोटा काट लिया है। ये एक्चुअली फ्रोज़न वेजिटेबल है, वो कटा कटा हुआ ही आता है, मैं क्या बोलूँ सबको पता है। और कुछ दिन में क्रिसमस आने वाले हैं और यहाँ पे तो एकदम सबके घर सजने लगे हैं क्रिसमस की वजह से। बहुत अच्छा लग रहा है क्रिसमस टाइम पे, बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि सबके घर में अच्छे से, जैसे हम लोग दिवाली के टाइम पे हमारे वहाँ सजाते हैं ना अच्छे से सबके घर, जैसे बंगाल में दुर्गा पूजा के टाइम पे सबके घर बहुत सजते हैं, मतलब आ, बहुत पंडाल वगैरह बनते हैं, बाहर में बहुत लाइट वगैरह लगते हैं। तो यहाँ पे भी ऐसे ही सबके घर में सज रहे हैं अच्छे से, बहुत अच्छा डेकोरेट हो रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है। जैसे मैं इवनिंग को वॉक पे निकलती हूँ ना, तब मैं सबके घर देखती हूँ बाहर, तो देख देख के जाती हूँ सबके घर में किसके घर में कैसे सजाया है, अच्छा लगता है देखने के लिए। बहुत ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल डेकोरेशन करके रखा है सब लोगों ने। और हम लोग भी हमारा ट्री जो है निकल दिया है बाहर, गैरेज में था ट्री दो साल से, दो साल के बाद निकाले हैं। कोरोना की वजह से <laughs> गए एक दो महीने के लिए, फंस गए, जो आ सकते थे बीच में मगर नहीं आ पाए, क्योंकि वहाँ का जो घर था उसको भी थोड़ा सा टाइम मिल गया डेकोरेशन करने के लिए। मतलब बहुत ज़्यादा डेकोरेशन तो उस घर में नहीं हुआ है, मगर इंटीरियर का जो था काम था, मॉडुलर किचन, मॉडुलर वार्डरोब्स वगैरह वो सब कर दिए थे, और बाकी और ज़्यादा कुछ नहीं किए थे क्योंकि उसका कुछ और रीज़न है, <laughs> वो आप लोगों को धीरे धीरे पता चलेगा। अभी क्रिसमस ट्री को निकाल दिए हैं, आज उसका डेकोरेशन करेंगे। आप लोगों से बातें करते करते मेरा आलू भी कट गया है और चावल भी हो गया है, उसे भी मुझे उतारना है, क्योंकि हम लोग चावल को ना पानी निकाल के ही खाते हैं। चावल कोई कोई लोग है कुकर में खाते हैं, आ, ऐसे कुकर में खाना कोई बुरी बात नहीं है, मगर मैं ऐसी थोड़ी सी बल्कि हूँ और कुकर में खाऊंगी ना तो और ज़्यादा हेवी हो जाऊंगी, इसलिए थोड़ा सा पानी जो है निकाल देती हूँ। होने के बाद जो स्टार्च होती है ना उसको निकाल देती हूँ।
दाल भी अच्छे से बॉयल हो गया है और इसमें अभी मैं तड़का लगा रही हूँ, जीरा, सूखी लाल मिर्ची और तेजपत्ती। बहुत सिंपल सा तड़का है मगर मुझे बहुत अच्छा लगता है मूंग दाल में ये वाला तड़का। और अभी मैंने सब्जी बिठा दिया है। सब्जी में मैंने जीरा का छोंक लगाया था, उसके बाद मैंने ऑनियन डाल दिया और ऑनियन जैसे भून गया था मैं उसमें जीरा पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया था। और उसके बाद मैंने सब्जी ऐड कर लिया, सब्जी को मिला दिया है और उसको ढक देंगे तो आस्ते आस्ते धीमी आंच में पक जाएगा सब्जी।
cooking ऑलमोस्ट डन। अब बनाऊंगी सिर्फ ऑमलेट। ऑमलेट मैं बनाऊंगी माइक्रोवेव में। और राज को ना जो एग है ना, एग का जो योक होती है ना वो खाते नहीं है, तो उनको सिर्फ वाइट जो होता है ना, एग वाइट का ही ऑमलेट चाहिए। तो मैंने एग वाइट निकाल दिया है क्योंकि उनको थोड़ा सा, मतलब डॉक्टर को बोला थोड़ा सा कोलेस्ट्रॉल है, तो इसलिए सब चीज़ में रिस्ट्रिक्शन डाल दिया। आधा चम्मच से भी कम ऑयल में मैंने सब्जी बनाई है। दाल भी मैंने इतना सा ऑयल, बोलता है ना एकदम थोड़ा सा ड्रॉप जैसा ऑयल डाल के मैंने दाल को भी छोका है।
तो ऐसे ही करके हम लोग ऑयल यूज़ कर रहे हैं। मतलब हमारा शायद आधा किलो ऑयल में पूरा महीना चल जाएगा, इतना हम लोग कम ऑयल का यूज़ कर रहे हैं। तो इसलिए मैं क्या कर रही हूँ ना, माइक्रोवेव में ऑमलेट बना रही हूँ। तो इसमें मैंने चिल्ली फ्लेक्स थोड़ा सा ऐड कर दिया। आप लोग चाहे तो ऑनियन, कुछ भी आपके मनपसंद का, आ, हरी मिर्ची, ये सारे भी डाल सकते हो। और अभी इसे माइक्रोवेव के अंदर डाल देना है। डालने के बाद सिर्फ one and half minutes start कर देना है। और ये रहा गर्मा गर्म ऑमलेट। बाहर देखने से लग रहा है अभी वन थर्टी हो रहा है, वन थर्टी नहीं, सॉरी मैं थोड़ा सा गलत बोल रही हूँ, वन थर्टी नहीं वन फोर्टी हो रहा है। लग रहा है, लग नहीं रहा है अभी, मतलब सिक्स ओ क्लॉक हो रहे हैं। कुछ देर में ही अंधेरा हो जाएगा, कुछ देर में वैसे भी अंधेरा हो जाएगा। और ये जो मेरे हाथ में ये है खजूर बोलते हैं ना, खजूर, पेरचा पलम, पेरचा पलम तमिल में बोलते हैं और hindi में डेट्स, ये इंग्लिश में डेट्स बोलते हैं।
Dates.
पेरचा पलम, पेरचा पलम था ना, पेरचा पलम எனக்கு வராது, मीन्स अमार आशबेना।
Perchapazham.
ओ my God, मैं फिर से bengali, तमिल, अभी hindi बोलने जा रही हूँ, मुझसे नहीं होगा। Okay I am trying. तो पेरचा पलम मतलब खजूर, और जिसे इंग्लिश में बोलते हैं डेट्स। तो <laughs> वो मैं अभी खा रही हूँ क्योंकि खाने के बाद ना थोड़ा सा स्वीट खाने का मन करता है, इसलिए खाने के बाद खा रही हूँ ये पेरचा पलम, डेट्स और खजूर। <laughs> इतना सारा लैंग्वेज में बोल दिया।
What do you say in Bengali?
खजूर, खजूर पूछ रहा है बंगाल में क्या बोलते हैं, खजूर बोलते हैं hindi में, बंगाल में खेजूर बोलते हैं, खेजूर, क्योंकि हम bengali लोग सारी चीज़ को गोल गोल पका के बना बोलते हैं, रसगुल्ला की तरह स्वीट स्वीट खेजूर, तो खेजूर बोलते हैं।
Khejur, okay.
ढंटरन, ये है हमारा ट्री, महाराज खड़े हो गए हैं अच्छे से। और ये नीचे जो दिख रहा है ये हमारा स्नो है, इसको और अच्छे से लगाना है। और ये सारे जो हैं सब डेकोरेशन के आइटम है, ये सारे को आप ट्री के ऊपर लगाएंगे, ट्री को अच्छे से सजाएंगे। इसमें बहुत सारी चीज़ है और इसमें तो सैग वगैरह है, मैं खुद ही भूल गई हूँ क्या है इसके अंदर। और यहाँ पे लाइट वगैरह है।
बहुत सारे लाइट हम लोग India ले गए थे, वहाँ पे रह गया है, तो अभी जितना है उतने से ही काम चलाना पड़ेगा। ट्री को मैं लाइट से अच्छे से सजाऊंगी अभी। और ये जो लाइट है ना, ये ग्रीन कलर का ये जो है ना वायर है, तो इसलिए जब ग्रीन मतलब ग्रीन कलर होने की वजह से जब लाइट इसमें लगाएंगे ना तो सिर्फ लाइट ही दिखेगा और ये जो वायर है वो नहीं दिखेगा। I think मैंने ठीक से समझाया। मुझे Yes please, मुझे ऊपर हाथ ही नहीं जा रहा है, बहुत मुश्किल से।
Can I help you? <laughs> Okay, give me this. Okay. Yeah, you can start from
Actually हाँ ओके, मेरे पैर में ए, एक मिनट एक मिनट <laughs> टूट जाएगा।
here. Okay. Leave it.
पूरा पैर से पकड़ रखी थी मैंने और वो खींच रहे हैं। ये लाइट टूटेगा तो वो दूर की बात है, वो तो मैं नहीं सोच रही हूँ, मैं खुद को गिरने से बचा रही थी एक्चुअली। जैसे वो खींचेगा ना ऐसे गिर जाऊंगी मैं फटाक से। और थोड़ा लाइट लगाएंगे ना तो बहुत सुंदर लगेगा। उसके बाद पम पम से भी सजाएंगे ना तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। पम पम मैं बोल रही हूँ उसे, <laughs> उसको एक्चुअली निकाल रहे हो क्या?
हाँ.
ओके, इसका असली नाम जो है वो है बोबुल। बोबुल बोबुल मुंह में अच्छे से भर लेना है, उसके बाद बोला बोबुल। मेरे मुंह से आ नहीं रहा था तो मैंने बोल दिया पम पम है वो।
Again, same process.
हाँ, घुमाते रहो
<laughs>
साड़ी पहनाने की तरह।
அப்படியே எடுத்துட்டு அப்படியே எடுத்துட்டு வந்து எனக்கு. Go this way.
अरे मेरे साथ ही मत लपेट देना, मेरे को लेके ही लपेट रहा था। <laughs> मैं भी ट्री के साथ बांध जाती। अच्छा रहता ना क्रिसमस ट्री की तरह ऐसे खड़ी रहती, कोई काम नहीं करना पड़ता। मगर वो भी बोरिंग लगता है, बिना काम करके ऐसे ही रहो तो भी बोरिंग लगता है। पूरा डेकोरेट कर लिया है हम लोगों ने, दिख रहा है ना आप लोगों को थोड़ा थोड़ा। मैं लाइट ऑफ करके फिर बाद में दिखाऊंगी। हाँ, फिनिशिंग टच बाकी है।
हमारा ट्री दुल्हन की तरह सज गई है और आप लोगों को अभी मैं दूंगी इस दुल्हन का फाइनल फाइनल लुक। लाइट को ऑफ करो, देखिए इस दुल्हन को। डोसे के लिए चावल दाल भिगोई थी, अभी मैं उसे पीसूंगी और अभी पीस के रखूंगी ना तो सुबह उठ के अच्छे से फर्मेंटेशन हो जाएगा। और यहाँ पे ना फर्मेंटेशन करना बहुत ही मुश्किल है। डोसा बैटर को अच्छे से मतलब हाथ से मिलाना पड़ता है, हाथ से तो मिलाना ही पड़ता है। उसके बाद ना मैं दही थोड़ा सा डाल देती हूँ उस बैटर में। उसके बाद अच्छे से एक चादर होता है ना, गर्मी वाला चादर होता है ना, जो कंबल वगैरह होता है, ऐसे से ढक लेती हूँ। और उसके बाद बॉयलर रूम के अंदर रख लेती हूँ। बॉयलर रूम जो होता है ना बहुत गर्म होता है, तो उसके अंदर रखने से अच्छे से, और सुबह उठ के देखूंगी अच्छे से फूल गया है, एकदम अच्छे से फर्मेंटेड हो गया है। नहीं तो यहाँ पे दो दिन भी रख लो ना आप, कैसे भी आपका डोसा माऊ जो है, मतलब डोसा बैटर, माऊ मैं बोल रही हूँ क्योंकि तमिल में माऊ बोलते हैं करके, डोसा बैटर फर्मेंटेड होगा ही नहीं। तो आपको अच्छे से उसको एक स्वेटर वेटर पहना के बॉयलर रूम के अंदर रख लेना पड़ेगा। बढ़िया से डोसा माऊ एकदम India की तरह फूल के अच्छे से फर्मेंटेड हो जाएगा। ये टिप्स ज़रूर याद रखना आप लोग, जो लोग ठंडी की मौसम में रहते हो उनके लिए ये टिप्स बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि डोसा सब टाइम पे खाना अच्छा लगता है। बॉयलर रूम अगर नहीं भी है आपके पास तो एक काम करना, अच्छे से मोटा वाला स्वेटर होता है ना उससे लपेट देना और कहीं पे वो गर्म वाला जो एरिया होता है ना ओवन पवन के पास रख लेना। देखना सुबह उठ के अच्छे से फर्मेंटेड हो गए। डोसा बैटर का मेजरमेंट मालूम है ना आप लोगों को, तीन कप चावल और एक कप दाल और उड़द की दाल, ये देखो उड़द ही बोलते हैं ना इसे, क्या बोलते हैं इसको। और उसमें थोड़ा सा मेथी भी मिला दिया था मैंने, देखो मेथी दिख रहा है आप लोगों को। चावल और दाल को मैंने पीस लिया है। अभी इसमें डालूंगी एक स्पून दही, क्योंकि यहाँ पे बहुत ठंडी पड़ता है ना तो इसलिए दही डाल रही हूँ। अगर गर्मी की जगह होती ना तो दही नहीं डालना चाहिए, क्योंकि रात से सुबह होने तक बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाएगा। और हाथ से ही मिलाना है इस बैटर को, चम्मच से नहीं मिलाना है। हाथ से मिलाने से ना अच्छे से फर्मेंटेशन हो जाएगा।
और अभी मैं इसे अच्छे से ढक के, जैसे मैंने बोला था ना स्वेटर वेटर पहना के, <laughs> स्वेटर तो नहीं एक शॉल है मोटा वाला, उसको ढक दूंगी और उसके बाद इसे बॉयलर रूम में रख दूंगी। और रात के dinner के लिए मुझे कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है, सब्जी बना हुआ है, सिर्फ रोटी बनाऊंगी, हो जाएगा, काम चल जाएगा।
टायर्ड हूँ पूरा दिन काम के बाद, और भी बहुत सारे काम हैं, गैस पोंछना है, बर्तन वगैरह जो धुला हुआ है उसको उठा के रखना है, थोड़ा बहुत और ये सारे काम है। और सबसे बड़ी काम जो है मेरा स्किन केयर। यहाँ आने के बाद ना मेरा चेहरा एकदम मतलब क्या बोलूँ, एकदम क्रैक होता है ना, क्रैक हो गया है बहुत ज़्यादा। इतना नोज़ पे भी शायद आप लोगों को दिखेगा, और माथे पे यहाँ पे बहुत सारा क्रैक आ गया, एकदम ऐसे क्रैक होता है ना, ऐसे ही हो गया है। जो होता है ना जैसे ज़मीन पे होता है ना कभी कभी क्रैक, तो ऐसा वाला क्रैक मेरे चेहरे पे आ गया है। I hope आप लोगों को मेरा vlog बहुत अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लग रहा है ना तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जो भी मेरे चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट ज़रूर करना आप लोगों को कैसा लग रहा है, मैं वेट करती हूँ आपके कमेंट का। ओके, मैं फिर से मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।